Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, मैं अपने चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम बात करेंगे इस वीडियो पे Resistance क्या होता है, Current क्या होता है, Voltage क्या होता है और short circuit क्या होता है, close circuit, open circuit, इन सब में डिफरेंस क्या होता है। तो इस वीडियो पे हम इसी के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें एंड इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर आप शेयर करें, अपने जो भी आईटीआई या डिप्लोमा वाले फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर करें। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, Resistance क्या होता है, Resistance का काम क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करें Resistance का बेसिकली काम आपको सबको पता होगा जिन लोगों ने आईटीआई डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल से। तो Resistance का बेसिकली काम होता है Current जो हमारी है उसको क्या है, रोकना। यानी सपोज that ये हमारा Current फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉन्स को क्या करना है, कम करना है, यानी इलेक्ट्रॉन्स को रोकना होता है। तो सपोज that ये हमारा Current फ्लो हो रहा है इसके अंदर, किसी भी वायर के अंदर, और अगर हम यहाँ पे एक Resistance लगा देते हैं, यहाँ पे अगर हमने Resistance लगा दिया, ये हमने Resistance लगा दिया, तो ये जो Current फ्लो हो रहा था ये फ्लो होना बंद हो जाएगा, यानी आगे ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो जैसा कि आप इस पर देख पा रहे हैं, ये हमारा क्या है, Resistance है। इसमें ये डायग्राम ओम्स दे रखा है, ये हमारा Resistance है और ये रहा हमारा Voltage. तो Voltage जो है क्या कर रहा है, Current को धक्का दे रहा है, यानी आगे भेज रहा है। तो भेजने का काम कौन कर रहा है, Voltage कर रहा है। अब क्या बात करें यहाँ पे, जैसे ओम यानी Resistance की जो यूनिट होती है वो होती ओम होती है। तो Resistance क्या कर रहा है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इसको रस्सी से बांध के रखा हुआ है, यानी आगे नहीं जाने दे रहा है। तो बेसिकली काम Resistance का ये होता है कि Current को रोकना, यानी Current को आगे फ्लो ना होने देना। तो ये होता है Resistance का काम फ्रेंड्स। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हम Current। Current क्या होता है, अब देखो इसमें Current का दे रखा है कि सपोज that ये हमारे पास 9 वोल्ट की बैटरी है। अब इसमें क्या है कि ये Current फ्लो हो रहा है। Current फ्लो होने का मतलब क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, यानी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को ही हम Current कहते हैं। यानी current is the flow of electrons in a circuit, यानी किसी भी सर्किट पे इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो होना, यानी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो उसी को हम Current कहते हैं। सपोज that हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक लैंप लगा हुआ है और हमारे पास ये एक सर्किट है, कंप्लीट सर्किट है। ओके, ये रहा हमारा स्विच हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, एक, अ, सर्किट हो गया। अब इसमें जो Current होगी ना, वो Current नहीं जाएगी, यहाँ पे हमारे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को, यानी इलेक्ट्रॉन्स के आवेश को ही हम, अ, Current कहते हैं फ्रेंड्स। तो ये होता है हमारा Current. तो आप इस पे देख पा रहे हैं, जैसे कि ये देखो Current यानी इलेक्ट्रॉन्स ही फ्लो हो रहे हैं किसी भी, यानी ये वायर के अंदर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं। तो ये होता है हमारा Current. तो आप ये डेफिनेशन आप अपने एग्जाम में या किसी भी, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप लिख सकते हैं कि current is the flow of electrons in a circuit, यानी Current जो है वो इलेक्ट्रिकल सर्किट में, यानी जो, अ, इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं तो उसी को हम Current कहते हैं। अब फ्रेंड्स बात करें कि जैसे कि हमारे पास कोई भी Current है सपोज that, तो Current की एक तो हमारे पास एम्पियर, यानी Current की जो यूनिट होती है वो होती है हमारी एम्पियर होती है, ये सबको पता होगा। यानी Current की जो यूनिट होती है वो एम्पियर होती है फ्रेंड्स। तो ये आपको बेसिकली ध्यान रखना है, किसी भी एग्जाम में ये हर बार पूछा जाता है या इंटरव्यू हो किसी भी इलेक्ट्रिकल पे, तो ये ज़रूर याद रखना है फ्रेंड्स। अब जैसे फ्रेंड्स हमको सपोज that हमें Current का फॉर्मूला फाइंड आउट करना है, यानी किसी भी सर्किट में हमें Current निकालना है, तो Current का फॉर्मूला होता है I is equal to V upon R, यानी हम ओम्स लॉ के द्वारा हम Current फाइंड आउट करते हैं। ओम्स लॉ क्या होता है, V is equal to I R, ये ओम्स लॉ का फॉर्मूला होता है। तो फ्रेंड्स ये भी आपको ध्यान रखना है कि Current कैसे हम निकालेंगे किसी भी सर्किट का, तो इसका फॉर्मूला यही होता है, I is equal to is equal to V upon R होता है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं हम Voltage. Voltage क्या होता है इसके बारे में हम डिटेल में जानने वाले हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे voltage is the voltage what push electrons around a circuit without voltage electrons move randomly in any direction. तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो हमारा Voltage होता है वो क्या करता है, जो Current है यानी इलेक्ट्रॉन्स है उनको क्या करता है, प्रेशर देता है, यानी आगे भेजता है। तो बेसिकली Voltage का काम यही होता है कि इलेक्ट्रॉन्स को यानी Current को आगे भेजना। इसमें लिखा हुआ है कि voltage what push electrons around a circuit, यानी जो हमारा ये अराउंड सर्किट है तो इसके अराउंड क्या है, ये इलेक्ट्रॉन्स को धक्का दे दे के आगे मूव कराता है या फ्लो कराता है। तो ये होता है हमारे पास Voltage. Voltage का जो Voltage को जो हम V से ही डिनोट करते हैं फ्रेंड्स, और Voltage को निकालने का फॉर्मूला होता है V is equal to I R, ये होता है। अगर हमारे पास Current है किसी भी सर्किट में और Resistance दे रखा है तो हम, हम क्या कर सकते हैं, Voltage हम निकाल पाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमारे पास अगर हमारे पास क्या है, सपोज that ये रहा हमारे पास Voltage, ठीक है, Voltage नहीं दे रखा है इस पर, और इस पर Current दे रखा है टू एम्पियर, ओके, Current दे रखा है टू एम्पियर, और इसको हम रजिस्टर मान लेते हैं। रजिस्टर भी दे रखा है फोर, फोर का कुछ फोर ओम का दे रखा है, ओके। तो फ्रेंड्स हम Voltage कैसे फाउंड, फाइंड आउट करेंगे इस बल्ब का, इस लोड का, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि V is equal to I R, तो ये होता है फॉर्मूला। सॉरी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आपको यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, जैसे कि V is equal to I R ये होता है। तो हमने क्या यहाँ पे टू था और यहाँ पे फोर था, तो हम I current कितनी है टू एम्पियर और मल्टीप्लाई बाई फोर, यानी हमारे पास Voltage कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। तो ये होता है Voltage फाइंड आउट करने का फॉर्मूला फ्रेंड्स। जो हम Voltage फाइंड आउट करते हैं वो ओम्स लॉ के द्वारा ही निकाला जाता है। तो आप फ्रेंड्स इसमें देख सकते हैं, जैसे कि ये हमारा एक ये वीडियो है, इसके हिसाब से आप देख सकते हैं जो हमारा Voltage है वो क्या कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, यानी इलेक्ट्रॉन को पुश करना ही हमारा Voltage कहलाता है। अब फ्रेंड्स बात कर ले हम short circuit क्या होता है। तो इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ short circuit क्या होता है। बेसिकली आप इसके फ्रेंड्स, अब बात करें कि हमारे पास short circuit यानी short circuit कैसे होता है, तो आप इस वीडियो पे देख सकते हैं कि जैसा कि मैंने बता रखा है इस पर ऑलरेडी, जैसे कि इसमें दो वायर हैं।
न्यूट्रल इसमें।